जुबल कोटखाई से विधायक पुरव बागवानी मंतरी नरेंदर बराग्ता ने खबरे अभी तक के साथ विशेश बाचित में आगामी चुनाओ में भाजपा की जीत नहीं सुनामी की बात कही है और क्या कुछ कहा उन्हें चलिए आपको सुनाते हैं हिमाचा प्रदेश में भी लोकस्वा चुनाओ का संग्राम शुरू हो गया अब बता पाएंगे कि ऐसे महत्वपूर्ण एरियाज को ने जहां भाजपा आने वाले लोकस्वा चुनाओ में फोकस करी बागवानों के लिए एक एक एजेंडा बनाईए देख्या आपके द्यान खड़े किये हैं आपकी सरकार के वादे भी थी वो वादे जमीन पर उतरते नहीं दिखाई दे रहे हैं जनता में और बागवानों में खासकार इस बात का रोशें इंपोर्ट डीटी नहीं बढ़ाई है सब्सक्राइब आपको 2012 में ले जाता हूं 2012 में जब चनाब हुए तो कांग्रेस ने मैनोफेस्टों में जिसमें आने शर्मा भी डाफ्टरी कमेटी में थे और भी इनके मुख्यों नेता उसमें थे और वो कॉमर्स मिस्टर भी थे दिली में उनने का कि हम इसको डेट सो कर देंगे और आपके ध्यान में में रिकॉर्ड पिस बात को भी लाना चाहता हूं कि जब हम बागवानी मंतरी थे और दूमल जी की सरकारियां थी तो इसको बीस से पजाज प्रिश्यत हमने किया था हमारे वक्तिन माता उसे पहले एक परसेंट भी को और से नहीं मिला था इन देखना है आने वाले चुनाओं में बागवानी और से बहूल क्षेतर का मुद्धा चुनाओं में मुद्धा बन पाता है या नहीं